नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ जीतेन शुकला और आप देख रहे हैं डिस्टल एडवाइस रात के नौ बत चुके हैं और समय हो गया है ट्रिपल सी और लाइन टेस्ट का तो जी हाँ फरवरी के एक्जाम की अभी से सुरू कर देते हैं तैया जिससे आपको ट्रिपल सी से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी एड्मिट कार्ड विजर्ड साल्टिफिकेट वो सब कुछ आपको मिलता रहेगा और प्रास की टाइमिंग की बात करें तो रोज रात 9 बजे क्या होता है ऑनलाइन टेस्ट होता है तो बिलक बार कोड कैमरा की हेल्फ से रीड कर सकते हैं A option है true, B option है false बताई का right answer क्या होगा कमेंट या chat में answer बता सकते हैं और हर एक question के लिए आपको 5 second का time मिलेगा और आपका समय सुरू होता है अब कोशिस करिएगा सही answer बताने की आपका time अप हो चुका है और इसका जो right answer होगा false होगा ध्यानकना बार कोड जो है वो बार कोड रीडर की मदद से read किया जा सकता है जबकि camera से नहीं clear है और जो हम बात करें qr code की तो उसको जी हां हम लोग read कर सकते हैं camera की help से next question number two boot sequence change करने के लिए किसका प्रियोग करते हैं a option है control panel b option है settings c option है bios d option है none of the above बताईएगा क्या होगा right answer comment या chat में answer बता सकते हैं five seconds है अच्छा question है unique question है और question अच्छा लगा हो तो जल्दी से thumbs up कर दीजे like कर दीजे जितना ज्यादा likes मिलेंगे उतने अच्छे रोज आपको online test में नए नए question मिलेंगे clear है जितना like उतनी ज्यादा मेहनत और उतने अच्छे questions आपको मिलेंगे तो जी हाँ बिल्कुल याद रखिएगा boot sequence जो है वो BIOS की help से change कर सकते हैं अब मैं थोड़ा सा इसके बारे में आपको बताई भी दे रहा हूँ बाई default जो हमारा computer है laptop होता है वो hardix से boot करता है बूट करने का मतलब यह होता है कि हमारा operating system hardix से RAM पर आता है clear है लेकिन कई बार हम लोगों को जरूरत पड़ती है boot sequence को change करने की उधारण के तौर पर यदि हमें computer को format करना है तो उस समय हम या तो DVD यूज करते हैं या pen drive यूज करते हैं तो हमें क्या चाहिए होता है उस समय जरूरत पड़ती है कि हम boot sequence क्या करें change करें तो हो सकता हम pen drive उस समय select करते हैं या DVD select करते हैं कि भाई हमारा computer pen drive से boot करें या DVD से boot करें यह हम boot sequence में जाकर select कर सकते हैं clear है तो यह किसकी help से होगा BIOS की help से होगा next question number third देख लेते हैं तो जी हां computer बिना monitor के भी चल सकता है A option है false B option है true बताईगा right answer क्या होगा 5 seconds है good good और आपका time up हो चुका है तो जी हां इसका right answer होगा true होगा बिल्कुल चल सकता है computer बिना monitor के भी चल सकता है लेकिन आप कोई काम उस पर नहीं कर पाएंगे clear है क्यों क्योंकि दिखेगा नहीं आपको आपका laptop हो computer हो बिना monitor के चलेगा लेकिन आप उस पर कोई function या काम नहीं कर पाएंगे clear है तो चल सकता है इन्होंने बोला है तो क्या हो जाएगा true हो जाएगा next question number 4 sound का option notification area में दिखाई देता है a option a true b option a false बताईगा right answer क्या होगा good बढ़िया है तो जी हाँ इसका जो right answer होगा काफी लोगों ने right answer चैट में दे दिया है तो इसका जो right answer होगा ये true होगा बिलकुल याद रखिएगा आपका time, date, network, sound और ये laptop है तो battery का option right hand side monitor में नीचे की तरफ दिखता रहता है और उसी area को notification area बोलते हैं साथी साथ ये भी ध्यान रखना notification area task bar में होता है next question number 5 mouse द्वारा right click करके folder बना सकते हैं a option है true, b option है false बताईगा right answer क्या होगा ये भी आपके 12 December के paper में आया था और आपका 5 second का time अप हो चुका है तो जी हाँ याद रखिएगा true बिलकुल mouse हम right click करके भी keyboard क्या कर सकते हैं, keyboard ने sorry, folder बना सकते हैं और salt cut की भी आपके exam में पूछी गई तो याद रखिएगा control plus shift plus n भी प्रस करेंगे तो folder बन जाएगा next question number 6, b c d कितने bit code है a option 8, b option 4, c option 16, d option 10, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है good, good, जी हाँ time up हो चुका है, right answer जो होगा, 4 bit याद रखिएगा, b c d कितने bit code है, 4 bit code है और b c d का full form आप comment में बताएगा, b c d का full form आप comment में बताएगा, next question number 7, i map stand for, a option instant messaging access protocol, b option instant messaging application protocol, c option international messaging access protocol, d option none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है और ये question बहुत बार triple c में पूछा जा चुका है, clear है, और काफी लोगों का chat में right answer आ भी गया है, good, तो जी हाँ इसका right answer होगा, a, instant messaging access protocol, instant messaging access protocol, i map stands for instant messaging access protocol, next question number 8, facebook, twitter, yahoo, google plus, इत्याद में क्या समानता है, a option, sites के नाम है, b option, internet से सब्वंदित है, c option, social networking sites है, d option, online shopping, hey to sites है, और यहाँ पर मैंने गलती से bold कर दिया है, तो answer जी हाँ, पता चल गया होगा आपको, c है, social networking sites, जी हाँ, google plus ये बात ध्यानकना, आपको ये तो पता होगा, google plus भी क्या है, social networking sites है, facebook और twitter भी है, ठीक है, yahoo में भी एकुछ features थे, जिसके आधार पर हम बोल सकते हैं, वैसे yahoo क्या मुखिता search engine है, तो facebook, twitter और google plus आपका क्या है, social networking sites है, clear है, next question number 9, facebook messenger किसका उधारण है, a option instant messaging, b option network, c option social networking sites, d option none of the above, बताई का right answer क्या होगा, और ये आपका 11 December के paper में आया था, good, good, तो जी हाँ, इसका right answer होगा, काफी लोग ने right answer दे दिया है, instant messaging होगा, next question number 10, job search करने वाला application कौन सा है, a option twitter, b option link deadline, c option facebook, d option instagram, बताई का right answer क्या होगा, जी हाँ, इसका जो right answer होगा, b होगा, link deadline होगा, ध्यानक ना, job search के लिए क्या यूज होता है, link deadline यूज होता है, तो ये थे, आज के online test के question clear है, preparation अभी से start कर दीजिए, जिससे आपका क्या होगा, grade अच्छा आ जाएगा, preparation tips में तीन बताना चाहूँगा, तीन काम आपको रोज करने हैं, एक तो online test देखना है, proper देना है, उसके दूसरा काम आपको questions याद करने हैं, और तीसरा काम, एक book syllabus खरीद लीजिए, ठीक है, जो नए syllabus पे book आई हो, खरीद लीजिए, और proper study depth में करना start कर दीजिए, जिससे आप A या S grade के साथ अपना paper clear कर सकें, clear है, preparation related कोई भी problem हो, तो आप whatsapp कर सकते हो, comment कर सकते हो, और email भी कर सकते हो, description में आपको email id, whatsapp number मिल जाएगा, और आपको पूरी help provide की जाएगी, clear है, तो वीडियो को like कर दीजेगा, और कम से कम 10 लोगों को जरूर share करिएगा, ठीक है, कितने लोगों को, 10 लोगों को share करिएगा, मिलते हैं, कर रात, 9 बजे, नए online test में, और ज्यादा questions के साथ, goodbye, good night.